हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं सब? और आज का वीडियो थोड़ा सा काम से रिलेटेड है क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बिजी चल रही हूँ। घर में चल रहा था पेंटिंग का काम और भैया चले गए हैं पेंटिंग करके, तो ये जो सीनरी लगी हुई थी ना, तो वो इसके चारों तरफ नहीं करके गए क्योंकि हमने पूरा घर नहीं करवाया है। जहाँ ज़्यादा डेंट वगैरह हो रहा था वहीं पे करवाया, जैसे सीलन से ख़राब हो गया था तो वही चीज़ें करवाई हैं। तो मेरे पास ये वाइट पेंट रखा था तो मैंने चलो इससे मैं खुद ही कर देती हूँ इसको। और इधर मैं कपड़े भी धो रही हूँ साथ साथ, क्योंकि दो तीन दिन से कपड़े भी नहीं धुले थे क्योंकि सारे में ही सामान फैला पड़ा था। और आप समझ सकते हैं कि जब पुताई होती है तो कितना ज़्यादा काम फैलता है, बताने की तो ज़रूरत है नहीं, सभी समझते हैं इस चीज़ को। और छत की हालत इतनी बेकार हो रखी है क्योंकि सारे गमले बीच में रखे हैं, क्योंकि छत हमने करवाई है, क्योंकि गमलों की वजह से ना दीवारों पे सिलन वगैरह आ गई थी, तो वो सब हटा के बीच में रख रखे हैं, दोनों तरफ से दीवारें हुई हैं। तो ये वो करके चले गए हैं, तो मोटी मोटी सफाई तो मैंने कल ही कर दी थी, लेकिन अभी फ़िलहाल पहले मेरे को कपड़े धोने थे तो मैं कपड़े धो रही हूँ। और ये जो यहाँ की छोटी मोटी सफाइयाँ हैं ये कर रही हूँ। और कलर लेके आई हूँ गमलों के लिए, क्योंकि गमलों को पेंट करना है, क्योंकि अभी अलग रखे हैं तो सबको पेंट करके तभी मैं इनको सेट करूँगी जहाँ जोन सा रखना है। और कुछ गमले ऐसे हैं कि पौधे बड़े हो गए हैं, गमले छोटे पड़ गए हैं, तो मैंने चार बड़े गमले ले रखे हैं, उनको भी पेंट करूँगी। पेंट करने के बाद फिर उनमें वो गम पौधे शिफ्ट कर दूँगी। तो ये भी काम है। और ये मेरे लिए काफ़ी टास्क, मतलब हैवी टास्क है, क्योंकि ऊपर चढ़ाना है गमलों को और ऊपर ही फिर पौधे चढ़ाने हैं, मट्टी, तो अकेले के लिए काफ़ी काम हो जाता है। और लेकिन करना तो है ही, जब कोई और करने वाला नहीं है तो सभी काम धीरे-धीरे करने ही हैं। तो ये साइड बाय साइड मेरे कपड़े भी धुलते रहेंगे, थोड़ी बहुत मैं मदद लूँगी रेनू की भी, अभी वो आई नहीं है। तो अब चलो मैं आपको दिखाती हूँ कौन सा कलर लाई हूँ। ये वाला मैं कलर लेके आई हूँ, येलो कलर का, मतलब <laughs> येलो कलर का नहीं, कलर ही येलो है, मैं भी क्या बोल रही हूँ। तो ये इस तरह का कलर है, ये एक साथ है इसलिए ज़्यादा डार्क लग रहा है। मैंने थोड़ा सा पेच करके देखा था तो उतना डार्क नहीं है, लेकिन फिर भी मैं इसमें, मेरे पास ये वाइट रखा है तो थोड़ा सा वाइट मिला लूँगी, जिससे हल्का सा लाइट हो जाएगा ये। और ये मैं गमलों पे सब पे करूँगी डबल कोट में। और ज़्यादा पानी डालने के लिए उन्होंने मना किया है इसमें, तो ये एक लीटर है, उन्होंने बोला था आप इसमें दो सौ एम एल पानी डाल लेना, मतलब एक गिलास छोटे वाला एक गिलास पानी। तो मैं थोड़ा सा इसमें पानी ला के इसे घोल लूँगी।
और ये मुझे लगता नहीं कि मेरे सारे गमले इससे कवर हो पाएंगे, क्योंकि गमले बहुत ज़्यादा हैं मेरे पास और काफ़ी बड़े भी हैं। कुछ तो ऐसा है छोटे हैं, लेकिन आ, कम से कम पंद्रह के आसपास मेरे पास बड़े वाले गमले हैं, जो बिल्कुल बड़े वाला साइज़ होता है। तो देखती हूँ कितने होंगे, नहीं होंगे तो फिर और लेके आऊँगी। अभी पहले इससे फिनिश करूँगी, दो दो कोट करूँगी तभी थोड़ी चमक सी आएगी उनमें। तो अभी पहले मैं जो खाली गमले रखे हैं बड़े, जो मुझे पौधे शिफ्ट करने हैं, पहले मैं वो वाले करूँगी ताकि उनका पेंट सूख जाए और फिर मुझे पौधे शिफ्ट करने में आसानी हो जाएगी। तो अभी ऊपर चलते हैं और ये जो नए गमले लिए हैं उन पे पेंट कर लेते हैं। ये मैंने लेके इसलिए पौधे शिफ्ट नहीं करे थे कि फिर बड़ों पर ना पेंट होने में दिक्कत होती है, तो इसलिए पहले मैं इन पे पेंट करके सुखा के तभी मैं इनको शिफ्ट करूँगी। और ये चार गम पांच गमले हैं बड़े, और एक गमला ऊपर बड़ा रखा है पहले से, उसमें गुलाब का पेड़ लगा था, पता नहीं क्या हो गया, पूरा ही सूख गया। इतने सुंदर फूल थे, एक दो वीडियो में मैंने पहले आपको दिखाए भी हैं पिछली सर्दियों में, उसमें पता नहीं कीड़ा लग गया या क्या हो गया, वो बिल्कुल सूख गया है पौधा। तो वो वाला गमला भी खाली रखा है। तो अब मैं छत पे कुछ बड़े बड़े जो मेरे पौधे हैं वो शिफ्ट कर दूंगी और इन पे सभी पे मैं पहले पेंट करके एक एक कोट छोड़ दूंगी, फिर नीचे का देखती हूँ कि क्या करना है। और सारा तो कवर करवा पाना मोस्ट पॉसिबल नहीं है कि भाई मैं सारी, क्योंकि ये काम में मेरे को कम से कम है तीन चार दिन लगेंगे सारा टोटल कंप्लीट करने में, क्योंकि बाकी घर के काम भी होते हैं। थोड़ा सा बाज़ार भी गई थी तो उसमें भी तो। और देखो मैंने ऊपर तो वो करके रख दिए थे सारे, अभी नीचे के भी इन सब पे एक एक कोट कर दिया है और अब दूसरा कोट भी करूँगी। और सुबह से मैं आज जब पूजा की थी मैंने साढ़े आठ बजे, मतलब पूरा काम निपट गया था मेरा पूजा करने के बाद साढ़े आठ बजे तक, तब से मैं ऊपर हूँ और अभी ढाई बज रहे हैं जब मैं ऊपर ये काम कर रही हूँ। और अभी नीचे सुबह ही चाय पी थी, तब से अभी तक कुछ नहीं खाया। इतनी ज़्यादा थक गई हूँ, बहुत ज़्यादा थकान हो रही है। लेकिन अगर ये सोचूं ना कि छोड़ के नीचे चली जाऊँ तो फिर काम बीच में ही छूट जाएगा। एक बार आलस कर जाओ ना तो फिर बस कल पे जो भी काम टाल देते हैं वो कल पे ही टल जाता है, फिर होता ही नहीं है। तो इसलिए मैं सोच रही हूँ कि जितना मैं कर पाऊँगी, मतलब इतना है कि जब तक दूध का टाइम होगा दूध लेने जाऊंगी तब तक तो कर ही सकती हूँ, उसके बाद तो फिर पूजा करनी है, तो एक साथ तभी नहा धो के बस फिर पूजा ही कर लूँगी, तभी नीचे जाऊँगी। अभी मैं जितना काम ख़त्म हो जाएगा कोशिश करूँगी उतना कर लूँ। और फिर मुझे ये भी पता लग जाएगा जितना इस पेंट में जो मेरे पास पेंट है, जितने ज़्यादा से ज़्यादा गमले हो जाएंगे तो फिर मेरे को आइडिया हो जाएगा कि कितने गमले बचे हैं तो कितना पेंट लाना है। वैसे एक लीटर से कम तो मिलता नहीं है, उन्होंने मना कर दिया था कि एक लीटर का ही डब्बा देंगे अगर आप दोबारा भी लोगे तो सेम ही कलर का मैं दूसरा भी लेके आऊँगी जब ये ख़त्म हो जाएगा। और अभी मैं वीडियो कैमरा उधर करना भूल गई, अभी मैं देख पौधों पर पेंट कर ही रही हूँ।
अभी बहुत थोड़े से हुए हैं, बहुत सारे बचे हुए हैं अभी।
और पानी भी ना पिया है
थक गई बहुत ज़्यादा। अब चाय आ रही है बन के, पहले चाय पियेंगे उसके बाद करेंगे और पानी भी पियेंगे।
थकावट उतरेगी।
अब चाय पीने के बाद मैं लग गई हूँ दोबारा से पेंट करने। और ये एक गमला मैंने पेंट किया था, जो ये स्नैक प्लांट है ना, ये काफ़ी बड़ा हो रहा है और ये बहुत छोटे से गमले में था, उसमें जगह ही नहीं थी इसको बढ़ने की। तो मैंने सोचा अभी साथ के साथ इसको भी शिफ्ट कर देती हूँ, क्योंकि फिर तो ना कि आज करूँ कल करूँ ऐसा हो जाता है। तो इसलिए मैंने सोचा पहले इसको शिफ्ट ही कर देती हूँ, वहाँ रख देती हूँ, उसके बाद देखूँगी कुछ और। और कुछ गमले मैंने पेंट करके रख दिए हैं दीवार पर, क्योंकि यहाँ भीड़ बहुत हो रही थी। और अभी इन सब पे मैं जो मतलब बचे हुए हैं, पहले मैंने सीमेंट वाले किए हैं, जो सीमेंट के गमले हैं ना वो वाले किए हैं, अब ये मट्टी वाले हैं, इनको अब इसी से शुरुआत करी है मट्टी वाले की। तो ये करूँगी पहले सबको एक एक कोट करूँगी, क्योंकि ये अच्छे से पेंट को पी लेंगे, क्योंकि मट्टी वाला गमला पेंट थोड़ा ज़्यादा पीता है। तो इनको और इनमें काफ़ी ध्यान से करना पड़ रहा था, क्योंकि इनमें ना थोड़ी लाइन लाइन सी बनी हुई है, तो ब्रुश को थोड़ा उसी हिसाब से। और कपड़े चेंज करने याद नहीं रहे, कपड़े हो गए हैं पूरे गंदे पेंट लग लग के। ये सूट बिल्कुल ख़राब हो गया है मेरा, क्योंकि पेंट छूटेगा नहीं इस पर, सब ये प्लास्टिक पेंट है। पर चलो कोई नहीं, मेरा गार्डन सुंदर हो जाएगा। और इतने खिले खिले से लग रहे हैं गमले, एकदम बढ़िया से पेंट कर दिया है, एकदम ही लुक अच्छा सा आ रहा है निकल के। पूरा व्यू तो गार्डन का मैं आपको बाद में दूंगी जब पूरा डेकोर कर लूँगी, लेकिन फ़िलहाल तो बस मैं इतना ही दिखा रही हूँ कि काम कैसा चल रहा है और बैठक में कैसी वो कैसा पेंट कराया है या क्या कराया है वो भी मैं दिखाऊंगी आपको जो भी आने वाली वीडियो में, क्योंकि अभी मैंने केवल सामान ही लगाया है, अभी मैंने कुशन वगैरह भी नहीं रखे हैं, क्योंकि सब धोए थे तो उतार के गद्दियाँ ऐसे ही सोफे पे लगा रखी हैं, अंदर की साइड रख रखी हैं, क्योंकि मुझे इतनी फुर्सत ही नहीं मिली कि ताकि मैं थोड़ा सा भी डेकोर कर दूं। तो मैं सोची थी पहले जो ज़्यादा गंदगी वाला काम है वो ख़त्म कर लेती हूँ, और बस अब लग, लगे हाथ मेरी दिवाली की सफाई भी हो जाएगी, जो डीप क्लीनिंग होती है, मतलब एक तो पर्दे भी धुल जाएंगे और जो ज़्यादा डीप वाला काम है वो हो जाएगा। दिवाली के आसपास एक दो दिन पहले वैसा काम बचेगा जो मतलब थोड़ा ऊपर ऊपर से सफाई कर देंगे तो फिर मुझे आसानी हो जाएगी। पुताई होने से ये तो हो जाता है कि घर अच्छे से क्लीन हो जाता है। जहाँ कराई है वो कमरे तो हो ही गए हैं, और जहाँ नहीं कराई है, जहाँ थोड़ा बहुत कराया है वहाँ पे मेरे को डीप क्लीनिंग करनी है।
ख़ास तौर पे ऊपर वाली जो रसोई है, नीचे की रसोई, दोनों तो रसोई होंगी, बाथरूम वगैरह और और भी है मतलब घर में काम कभी ख़त्म तो होते ही नहीं, लगे ही रहते हैं, कभी ये कभी ये। देखो करने वाले के लिए तो काम बहुत है, ना करने वाले के लिए तो कुछ भी नहीं होता। और अब दिवाली की सफाई तो सभी ने शुरू कर दी होगी, क्योंकि दिन बहुत थोड़े बच रहे हैं, क्योंकि अब आगे आगे त्यौहार आएंगे, त्योहारों में समय ऐसे ही निकल जाएगा। और अब मैं नीचे आ गई थी, आने के बाद दूध दूध लेके आई हूँ और अब मैं बना रही हूँ कुट्टू की रोटी और आलू टमाटर की सब्जी बनाई है। पायल को लग रही भूख, क्योंकि छठ और सप्त सप्तमी का व्रत रखा है पायल ने, पूरे नहीं रखे तो ये उसको भूख लग रही थी। तो पराठे मैं पूरी नहीं बनाती हूँ मैं उसके लिए, क्योंकि ज़्यादा ऑयली हो जाती हैं। तो मैंने रोटियां सेक दी हैं। देखो कितनी सुंदर रोटी बनी है, फूली फूली। ज़रूर बताना कमेंट करके कौन कौन बनाता है कुट्टू की इस तरह फूली फूले फुलके। पूरियाँ तो सभी बनाते हैं। देखो कितनी सुंदर सी रोटी बनी है और बड़ी करारी सी लगती है खाने में। अभी मैं पहले इसको बना के और घी लगा दूंगी और घी लगा के पायल को दे के आती हूँ। उसके बाद फिर दो रोटियाँ और सेकूँगी अपने लिए भी। जब आज बनी है, वैसे मैं कुट्टू कम खाती हूँ, लेकिन किस जब बच्चे व्रती रहते हैं ना तो उस बहाने थोड़ा सा मैं भी खा लेती हूँ। हमारे यहाँ ना व्रत में आधा किलो कुट्टू भी लगता नहीं है। देखो घी लगा दिया और ये आलू आलू टमाटर की सब्जी है, हरी मिर्च डाल रखी है। आ जाइए आप भी खा लीजिए कुट्टू की रोटियाँ। और ये दूसरे वाला तवा है, इस पर रोटियां नहीं बनाती हूँ मैं, और ये चिमटा भी दूसरा है, इससे भी रोटियां नहीं बनाती हूँ, तो ये मैं उनसे बना रही हूँ। नहीं तो साफ करके देखो कितनी प्यारी बनी है ना, एकदम करारी सी। और ये है नेक्स्ट डे। अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने आज क्या क्या किया है। ये देखो ये गमले पेंट हुए रखे हैं दो, इधर जो ये खाली हुए हैं वो वाले रखे हैं, और ये पौधे मैंने जो नीचे से ला के इनमें शिफ्ट कर दिए हैं बड़े वालों में। ये चार तो मैं ले आई हूँ, अभी मेरे को दो पौधे और लेके आने हैं। ये दो बड़े गमले बच रहे हैं, तो नीचे से पौधे ला के वो इनमें मैं शिफ्ट कर दूँगी। और कैसे लग रहे हैं। और जो मेरे पास ये बोगनबेलिया हैं पांच, इनमें कांटे हैं। नीचे जब काम करते हैं ना गार्डन में तो इनके कांटे चुभ जाते हैं, तो ये पांचों बोगनबेलिया मैंने यहाँ रख दी हैं ताकि ये लटकती रहेंगी। और ये थोड़ा सा व्यू दिखा रही हूँ मैं अभी, अभी बहुत काम बच रहा है मेरा गार्डन में, कुछ भी नहीं हुआ है, ना ही अच्छे से डेकोर हुआ है। जो हुआ वो मैंने आपको दिखा दिया, अब बाकी मैं कंप्लीट करके दिखाऊंगी आपको पूरा व्यू गार्डन का। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे सभी को।